तो आज मैं आपके साथ आलू का बहुत ही मज़ेदार नाश्ता शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपने एक बार इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई कर लिया तो मानो आप इसके फ़ैन ही हो जाओगे। तो चलिए इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले डो लगाते हैं। डो लगाने के लिए एक चौथाई कप दूध लेंगे, एक चम्मच इसमें ईस्ट डालेंगे, डेढ़ चम्मच चीनी डालेंगे। अब इस सारे घोल को बढ़िया से परफेक्ट तैयार करेंगे, यानी इसको मिला देंगे। सब चीज़ें आपस में मिल चुकी हैं। फिर हम यहाँ पर एक कप आटा लेंगे। गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर आप यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिलाएँगे, बढ़िया तरीके से मिलाएँगे। और मैंने जो दूध यहाँ पे यूज़ किया है वो हमें गर्म लेना है, बहुत गर्म नहीं लेना है और गुनगुना भी नहीं लेना है, मतलब मीडियम टेम्परेचर का लेना है, जो गुनगुना सा ज़्यादा हो और बहुत गर्म से थोड़ा कम हो, यानी कि बस गर्म दूध जो पिया जा सके। फिर हम इसमें दो चम्मच के करीब घी डाल देंगे। घी नहीं डालना चाहते बटर भी डाल सकते हैं। सॉफ्ट डो लगा के तैयार करेंगे। एक से डेढ़ घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो डेढ़ घंटे के बाद लगभग हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। क्वांटिटी से डबल हो रहा है। ये देखिए इसमें बहुत सारी एयर सी भर जाती है। तो इसका जो आटा तैयार होता है कुछ इस तरीके से होता है, जैसे हम पिज्ज़ा बेस बनाते हैं उसके लिए आटा बनाते हैं ना, तो इस तरह का आटा तैयार होता है। अब हम चकला बेलन ले लेंगे और इसके पार्टीशन कर लेंगे। तो इसको हम चार हिस्सों में डिवाइड करेंगे पहले। तो यहाँ पे मैंने चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। चार पराठों, दो पराठों का आटा हमारा बनकर यहाँ पे तैयार हुआ है। फिर इसकी लोई बनाएँगे अंदरली तरफ को फोल्ड करते हुए, जैसे भटूरे की लोई बनती है इस तरह की इसकी लोई बना के तैयार करेंगे। ये देखिए नज़दीक से दिखाती हूँ थोड़ा इस तरह की। तो इसकी जो लोई बनाई जाती है, जैसे हम बाद की थोड़ी सी रोटी मोटी बनाते हैं ना, उसकी लोई बनाते हैं, कुछ इस तरह की लोई बना के तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने दो आलू को उबाल के पहले से ही ले लिया है, मीडियम साइज़ के आलू है। टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डालेंगे, लगभग में एक छोटा चम्मच, बहुत छोटा चम्मच। थोड़ी सी काली मिर्च भी डाल देंगे और डाल देंगे साथ में चिली फ्लेक्स या दरदरी सी कुटी हुई लाल मिर्च। अब इसकी बढ़िया सी स्टफिंग बना के तैयार करेंगे। स्टफिंग हमें डो के टाइप इसकी तैयार करनी है, यानी कि बिल्कुल बारीक। आप चाहते हैं कसना तो आप इनको कस भी सकते हो आलूओं को। दो चम्मच हम यहाँ पर फ्रेश क्रीम डालेंगे। क्रीम नहीं है तो घर की जो मलाई उतारते हैं दूध के ऊपर से, उसको भी मेल्ट करके डाल सकते हैं। परफेक्ट यहाँ पर स्टफिंग बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी, हाँ, हो चुकी है। सब कुछ मिला दिया है मैंने। अब हम आ जाते हैं चकले बेलन के पास। थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे, एक लोई को उठाएंगे और इसकी एक रोटी बना के तैयार करेंगे, मोटी सी रोटी बना के तैयार करेंगे। तो थोड़ी सी सूखा मैदा लगा के इसको बेलेंगे। बेलना ऐसा है जैसे हम बाद में रोटी बनाते हैं, थोड़ी मोटी होती है कुछ इस टाइप की। फिर कोई ट्रे वगैरह ले लेंगे, जिस चीज़ में भी आप इसको सेकना चाहते हो, या फिर डायरेक्ट इसको आप पैन में भी सेक सकते हो। तो जो हमारी आ, केक टिन की, जो हमारा केक टिन होता है, तो ये उसी की प्लेट है। मैंने इस रोटी को उसके ऊपर रख दिया है, हल्का सा उंगली से उसको प्रेस कर दिया है ताकि जो इसमें अंदर एयर सी भर जाती है वो निकल सके। स्टफिंग को उठा के इसके ऊपर हम फैला देंगे इस तरह से अच्छे से।
और यहाँ पर मेरे पास करी पत्ता थे तो मैंने यहाँ पर चार पाँच करी पत्ता रख दिया है। थोड़ा सा चीज़ भी पड़ा हुआ था तो वो मैंने वो भी रख दिया है। बाकी जो स्टफिंग है, इसमें आप थोड़ी सी कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हो। कुछ और चीज़ भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो, जैसे ऑनियन वगैरह है, या फिर जो ग्रीन ऑनियन होती है, हरी मिर्च होती है, शिमला मिर्च होती है, कैबेज होती है, कुछ भी ऐड कर सकते हो। तो स्टफिंग आपके टेस्ट के ऊपर है। फिर हम दूसरी लोई उठाएँगे, उसकी भी सेम तरीके की लोगी रोटी बना के तैयार करेंगे। इतनी ही बड़ी रोटी बनाएँगे जितनी हमने पहले वाली बनाई थी। ये देखिए तो परफेक्ट रोटी बन के तैयार हो चुकी है। अब इस रोटी को उठाएँगे और इसके ऊपर इसको कवर कर देंगे बढ़िया से तरीके से, इस तरीके से थोड़ा सेफ्टी से। अब इसके ऊपर क्या करेंगे, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब हम दूध लगा देंगे। कच्चा दूध हो तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके पास, नहीं है तो रूम टेम्परेचर का दूध ऊपर से इसको रब कर दे। फिर इसको क्या करेंगे, उंगलियों से इस पर हल्का सा एक डिजाइन सा बना देंगे इस तरीके से। आप थोड़ा सा ध्यान रखिए कि उंगलियां जो आपकी आर पार नहीं होनी चाहिए। तैयार है, दस मिनट के लिए साइड में छोड़ देंगे। उधर मैंने कढ़ाई भी रखी हुई थी तो दस मिनट हो चुके हैं कढ़ाई को प्री हीट होने के लिए। अब मैंने इसमें एक रिंग रख दी है ताकि जो नीचे से तली थोड़ी सी टीन की ऊपर को उठी रहे और नीचे से हमारा पराठा जले ना। सेफ्टी से इस पराठे को इसके अंदर रख देंगे। तो लगभग जो कढ़ाई की ऊंचाई आधा इंच के करीब तो होनी चाहिए कम से कम आपकी। तो रखने के बाद इसको कवर करेंगे और 10 से 12 मिनट के लिए इसको पकने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करेंगे। तो ये देखिए पाँच छः मिनट के बाद ऑटोमेटिक पराठे का कलर चेंज होने लगा है। तो ये देखिए, और ये मैंने बीच में एक बार पराठा पलट दिया था, नीचे की जो साइड थी वो ऊपर कर दी थी। और अब अच्छे से पराठा सिक चुका है, निकाल लिया मैंने कढ़ाई में से इसको। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब पराठा। तो अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा घी लगाएंगे, थोड़ी सी शाइनिंग के लिए और थोड़ा सा टेस्ट के लिए भी। तो मर्जी आपकी, आप लगाना चाहते हो लगाए या फिर स्किप भी कर दे, ऐसे भी खा सकते हो, रोटी टाइप भी खा सकते हो। तो इस तरह से मैंने इस पर थोड़ा सा घी लगा दिया है। अब बारी आती है इसको कट करने की। तो इसको कट भी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, जैसे आप पसंद करते हो। स्क्वायर शेप में भी कट कर आ, कट कर सकते हो। आ, जैसे पिज़्ज़ा काटा जाता है इस तरह से भी कट कर सकते हो, बीच में से तोड़ के भी खा सकते हो। तो मैं आपको केवल कट करके दिखा रही हूँ। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये कट होता जा रहा है और बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट भी है, खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा कि अगर आपकी फैमिली पिज़्ज़ा खाने का या फिर कोई बाहर के बर्गर चाउमीन खाने के शौकीन हो, इस पराठे की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बाहर के पिज़्ज़ा या बाहर का खाना भूल ही जाएंगे। देखिए कितना बढ़िया लगता है। और मेरे यहाँ पर थोड़ा लाइट का इशू है जो आपको क्लियर दिखाई भी नहीं दे रहा है। उम्मीद करूँगी दोस्तों आज की रेसिपी आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।